नमस्ते दोस्तो गुड़ मॉर्णिंग नए बरस की आपको बहुत सारी मंगल में सुब काम नाये ए नए बरस में एक काम किया हॉष्पिटल का काम आये 500 लिटर का है सोलर वाट रेटर बिटा रहा हूँ स्टील में बिठा रहा हूँ दोस्तो मेट्रेल आया है बिठा रहा हूँ आज उड़ी प्रोस्टिस आपको दिखा रहा हूँ दोस्तो हमारी दोस्त की कमपणी है वाटरसन कमपणी वाटरसन नाम की कमपणी है हमारी दोस्त की उनका महारश्टर में कमपणी है संगली जिले में दोस्तोश्ते नियों मेटल नो बिच ने कमपणी का भी आ हुआ घ्टा रहा हुँं की सरविस अचिरिए मटरेल अच्छा रहता है ईह अच्छुली हारे अलग अलग कमपनी का स्टेंड एस ट्रक्चर अलग अलग रहता है इनका अलुम्नियम का स्ट्रक्चर है रश्टर फ्री है अलुम्नियम प्रक्चर है पूरा यह 32E Tc ट्यूब्स हाई इस वाटर रेटर को पच्च्छा शो लिटर रगाए एपि टिंग पर यूपर का टैंक पास्टोलीटर का बैठेगा दोस्तों लगबग प्रेम तयार होने को आई आए तो दोस्तों इस वीडियो में दिखा रहे हूं वीडियो कंटेंड कर अपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को दोस्तों जरूर लाइक किजिए और लगबग पास्तो तीस वीडियो मेरे चानल के प्लेलिस्ट में मुझूद है वह भी आप देख लीजे आपको बहुत सरा नौलज आए जाएगा है यहिए दोस्तो यह टीवी आपको होता है पूरा बहुत वजंदार ट्यूब का बोक्स रहते है दोस्तो 32 ट्यूब उपर लाना भहुत जिग्रे का काम है दोस्तो निदेखेए काच के ट्यूब रहते हैं एक BOKS में दस ट्यूब है तीन BOKS 30 ट्यूब और आगे के एक्स्ट्रा ट्यूब है वो तीन दो ट्यूब 32 ट्यूब के 32 ट्यूब है ज़स ट्यूब का एक बॉक्स रहता है पस्तो लिटर का यह सोलर वाटर ही रहे उसे हिटिंग इलिमेंट भी लगाने वाला हूं यह कमर्सिbn जूब है उसके लिए लगारा हूं इसलेए हिटिंग इलिमेंट भी लगा रहा हूं किसे वो भी बाद में आपको दिखाऊंगा दोस्तों किटिंग इलिमेंट का बैटता है यह पूरा देखे अलिमिनियम स्टक्चर आये पूरा ख्रेम आये अलिमिनियम का अब इतंकी बहुत तकलिब होई उपर तंकी लाने के लिए दूसरे मंजिल पर इस्टील के नडबोल टाय पूरे रष्ट नहीं पकड़ेंगे कुछ खराब नहीं होंगे जल्दी मेंटेनस कम होगा नहीं आयेगा ही नहीं मेंटेनस तोरा हेवी डूटी भी वर्क करते हैं 20 वरस पूरान होस्पिटल है नॉस्टर पूजरय होस्पिटल मीरज में तोरह Staffи पूराना इसका इनका भ्लेट सोलर वाट रेटर था वह ख़शार युकत पारी से पूरा खराब होंगे सड़ गया दोस्तों निकाल के अंदर रखा है अभी स्क्राब करने का है यह फ्लैट पेट सोलर वाटर रेटर है आपको मैंने लेड दिखाए उसके कि एक्षार रुकत पाने को नहीं चलता दोस्तों यह इटी से चल सकता है अब यह दो ट्यूब है एक ट्रा और तीन बॉक्स 32 त्यूब जाय दोस्तों अन्दर कॉपर का को टिंग रहता है उपर यह निले सोलर पैनल जाइस तक लिटिक डबल दबल डबल ट्यूब है उपर एक ट्यूब रहते हैं उसके अंदर गाप रहता है और उसके अंदर एक ट्यूब रहते है यह भी हमने लगा जाए 12 किलोग डाल का है अन ग्रीड प्लैंटर भी हमने ही लगाशाय बहुत दिन हो गई तब गॉस्तों कमर्शिल प्रोजेट को भी के उपर लाने में बहुत वजंदार है कि इंचार लोग पास लोग मिला के उपर ला रहे हैं पहला टक्चर हमने फिट कर लिया है इसका प्रेम वर्क पूरा प्रेम कस दिया है तो यह तंकी उस पर बैटेगी कि अधिन प्लंबिंग काम थोड़ा हुआ है और प्लंबर भाग गया है अभी आगे का प्लंबिंग काम हम करेंगे दोस्तों सबी पूरा प्रोजेट वर्क महीने लिया है लंबिंग काम भी मही करूंगा इलेक्ट्रिकल उसको क्वाइल को सपला है क्वाइल भी बिठा रहा हुर्धने के पास है जाने है विर्यादने के पास हमाने पाक्म नहीं हीच इसको पेपरूर निकाल रहै अधे पूरा स्टील टैंक है दोस्ते अंदर जिया है तंकिया है उपर स्टील का यह है स्टील प्लेटिंग स्टील का देखिए स्टील सीट से दक्यों ही टंकिया है अब बाहर देखर रहे तो जिया या एमस में रहता है उपर का पत्रा जो रहता है यह स्टील का पत्रा देखिए है अच्छा चमक राया आपको कोटिंग निकाल दिया है आमने स्टील में कमर्शियल यूज के लिए चाहिए ता इसलिए अच्छा चाहिए बना के लिए है एक्चुली महीने इस टील का पत्रा वाला टैंक कही नहीं मिलता आडर दिया तो हमारे दोस्त ने बना के दिया है कि याए के सीट वाला ही सुल्वर टैंक मिलता है बहर का कौनसे भी कमपनी का देखिए यह मेरे दोस्त की कमपनिया है वही बनाती है पूरा श्टिल उपर से बारिश में भी नई रश्ट पकड़ेगा आपने मेरे घर के सोलर वाटरीटर के वीडियो देखे होंगे मेरे प्लेलिक्ट में जाके देख लिए वो कैसा रश्ट पकड़ लिया देखिए वो श्टिल का पत्रव नहीं था स्टिल शित नहीं था उस पर इसलिए उसने रश्ट पकड़ ले देखिए पूरा स्टिल वैट सोलर वाटर वाटर सन कमपनी है सैंडर हेवी देखिए देखिए स्टिल का बहुत अची तरह चमक रहा है बिद्धोर अब हम इसे आइल लगा के लिए रहा है अबया बिदाने वाले हम अबया है थर्टी टू तो ट्यूब्स बइखिए भी टैंक पूरा कस दिया है हमने बटाके अब चूब फितिंगा काम चलो है लाइन टेख रहा है उसका आंगल एंगल हम कम ज्यादा कर सकते हैं 20 से 25 दिगरी तक एंगल रख सकते हैं टैंक नीचे उपर नीचे घुम सकता है यह लाश्ट की और प्रस्ट की ट्यूब हमने बिटा लिए अभी इसका लाइन लेन देख रहे हैं कहां उपर नीचे हो आई क्या कर देख रहे हैं फिर सभी ट्यूब बिटाएंगे दोस्तों किसी कौनसा लेग उपर लटक रहा है या पीछे का लेग सब लइन लेग देखना पड़ता है कि यह टंकी उपर नीचे लेना पड़ता है कि उपर लोड नहीं आना चाहिए कि दो ट्यूब बिटाएंगे दो ट्यूब बिटाएंगे अभी 30 ट्यूब बिटाना है अभी बहुत रिस्किवर का है दोस्तों यह कि एक एक करके हम कि ट्यूब बिटा रहे हैं वीडियो कंटेंट अगर आप अच्छा लगे तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए दोस्तों आइसा जन्यूइन कंटेंट आपको और कहना ही मिलेगा कि ऐस भंबंषल भうん यूई शेट कीजिण गटाहे है अलνिष्प आपकतेंट गखती है कि दम कुद्भी ट्यूब अंदर शे राइते एक तेल लगारहं रिसे न का सीयांопi हम और करannaफले म deduct में अंदर जाए हैं कि इस लेफेतिशत Size इसलिए हो लगा रहे हैं देखिए अभी चार ट्यूब लगा के रेडी हो गया है एक बंदा ओईल में दूबा के दे रहा है एक बंदा बिठा रहा है दोस्ता पूरा ये टीमवर के होता है पास लोग है हम पास लेटर का इटीसी सोलर वाट रहा है वीट इसे तीन किलोवैट का मैं तीन किलोवैट का कोईल बिटा के देऊंगा इस साइड को कोईल बेटता है कि वह सील होल रहता है देखिए आपको नट बोल नट दिक रहा है बड़ा वहाब बैठता है अब यह उपर के जस्कीट है उसके वह उपर लगा रहा है तो देखिए फोरा स्टील का टैंक है यह उपर से रश्ट नहीं पकड़ेगा अपने मेरे घर के वाटरेटर का वीडियो देखा हो तो आप समझ जाओंगे उपर का मेरा खराब हो गया है अब नहीं नहीं टेकनलोजा यह स्टील का शीट उपर लगा के मिल सकता है तुंकिन कंपणी का है भी तुंकिन कंपणी का मंगा के लेना पड़ता है यह कमर्शिल उसके लिए मैंने यह लिया है दस टूप पिटाके हो गई है दहुत केरकोली काम करना पड़ता है दोस्तों तुंकिन का समाना है टूट सकता है दोस्तों एक टूप फुड़ गई तो 600 रुपए यह पानी में आई सकता हमें पूरा वर्क कंपलीट होते आया इसके बाद में प्लम्बिंग करूंगा दोस्तों उसके बाद वो कोईल बिटाओंगा उसका वायरिंग भी करूंगा वो भी आपको दिखाओंगा अगले वीडियो में अब इस वीडियो में आपको प्लम्बिंग और यह फिटिंग दिखा रहा हूं यह वाटरसन कंपनी का इटीसी सोलर वाटर हिट रहे दोस्तों ही वीडियो टी पाच बरस पोरंटी आईसे उच होआ तो कंपनी का पास्टी में प्रिपेर करके मिलता है यह त्यूप को ग्यारिंटी नहीं रहता बंदरों ने फोड दिया किसने कास पत्तर मारा फोड दिया यह त्यूप को ग्यारिंटी को सिवी कंपनी नहीं देथी अंदर अंदर अब इस पर यह बंदर आते है आम के पेड़ा है बहुत हास्पिटल के असपास बंदर भी आते है इसके लिए उपर में स्टैंड करके लोंगा एक जाली का वो भी करने को दिया है वो भी इस पर लगा दूँगा जाली का स्टान एक्चली होस्पिटल का रिनेवेशन का काम भी चाल हो है सभी वेल्टर लोग भी नीचे है उनको बोलाए मही ने होस्पिटल में थोड़ा मतल भी पढ़ा है जूगार से वो बना देंगे एंगे जाली वगर होई है एंगल लाना पड़ेगा इस पर मेरे घर के सुल्वर वाटर इटर को मैंने जैसा किया है कास नफुटे इसलिए कास के लिए सेप्टी के लिए वैसा ही इमको करके दूंगा अश्पितल में यह बंदरों के बंदरों के बहुत समझ्या है देखिए पूरा एक पिटिंग हो गए अब अब यह शाम के वक्त हमने पाच्छे के बाद यह बंबिंग वर्ट चालू किया है दोस्कों पूराप फिनोलक्स में पाइपिंग गई है यह इनलेट आए अंदा पानी यहां से अंदर जाएगा और यह गरम पानी यहां से बाहर आए गरम पानी यह उपर एयर के लिए वेंट रखाए हूँ एयर पाइप यह वाइल बाइट है कि तीन किलोवेट्र इस सब बंचालू का सब जिगिल लखा है सब मेंटनेंस के लिए अच्छी तरह किया है तोरा फ्रेम पर बिचा दिया है परफेक्ट होआ है इसमें आमने पानी चोड़ दिया है पानी अभी चोड़ा नहीं है यह शेप्ति के लिए है दस हजार लिटर उपर पानी का प्रिशर कम पड़े इस वाटर इटर कर स्लीए टैंक बिटाया है उपर के तंका बर बड़े-बड़े तंके 10,000 लिटर पानी इस वाटरेटर की तो ये इसमें पानी अंदर आने का बंद हो जाएगा इसलिए हमने फोटा टैंक एक बिटा जाएगा फ्लस टैंक छरण फोटा é मत्रल ईूप अगया अई प्रेट के लिए पने मत्रल लगने जाएगा । गरम पानी के लिए फ्रण उडीशाम पहल ने यह अउन्पक पानी प्रसाल का इसलिए मने घर पानी के लिए प्रसाणा आकर्ण खाल्व जाएगा नीचे ब eth़िर मोる देखे है यहां से डारेक्ट नीचे जाएगा तो ज्यादा रणिंग नहीं है लगालग नल खुला तो लगालग गरम पानी मेलेगा इस एड़के हमने रूम के पाइप कट कर दिया देके यही महीने बिटाया है बहुत दिन पहले अंग्रिज सोलर फ्लैन वह भी आपको वीडियो एक बार दिखाऊंगा दो जो में कातर के बहुत फोल्ड फ्लैन तब सबसेडी कमर्शियल को भी मिलती थी फोल्ड फ्लैन उपके यह फ्लस टैंका यूज आम ने किया है तंकी स्वेटी के लिए की आए दोसको उपर के टांकी का प्रेशर्जाय प्रेशर इस टैंकी की पर ना पढ़े इसली बहुत उपर पानी बड़े बड़े बढ़ी टंकी आए हो ना थी हॉस्पिटल की बाट रइटर उपर प्रेशर पढ़ सकते है काच किटी यूप बूँ पू यह तंकी भर गई सोलर वाटर इंटर के तो